मैं जा रही हूँ Tattoo Festival में। ये पीछे रॉयल Exhibition बिल्डिंग है, यहाँ पर ये exhibition है और अभी मैं यहाँ पर कार्लटन गार्डन्स में हूँ। बड़ा सुंदर गार्डन है यार ये, मतलब नॉर्मली प्लेन घास ही रहती है, ज़्यादा ज़्यादा थोड़े बहुत झूले लगा देते हैं, बट यहाँ पर काफ़ी सारे पेड़ वगैरह हैं, फाउंटेन्स हैं, सुंदर सा बना रखा है।
तो मैं जहाँ जाऊँ और मुझे नेचर के साथ इंटरेक्ट करने को ना मिले, ऐसा कैसे हो सकता है? Look at these Australian birds, कितनी प्यारी बर्ड्स हैं यार ये। और हाँ, जस्ट अ डिस्क्लेमर, ये वीडियो शायद हर एक को अच्छा ना लगे तो प्लीज़ अपने बच्चों को ये वीडियो ना दिखाएं। और अब हम आ गए हैं Tattoo Festival में। बट फेस्टिवल देखने से पहले मैं तो ये बिल्डिंग्स को ही देखती रह गई यार। इतनी प्यारी बिल्डिंग, इतना प्यारा आर्किटेक्चर था कि मेरी तो नज़र ही नहीं हट रही थी। मैं सच बता रही हूँ, exhibition पे मेरा ध्यान बहुत बाद में जाने लगा, पहले तो मैं बिल्डिंग पे ही अटक गई थी। बट फिर मैंने exhibition एक्सप्लोर करी तो मुझे ये जानने को मिला कि यहाँ पर तो बाबा tattoo artist की लाइन लगी हुई है और इतने सारे लोग यहाँ पर tattoos बनवा रहे थे ऑन the spot. But जितने यहाँ पर हॉरिफाइंग से tattoos बन रहे थे उतने ही फ्रेंडली यहाँ के लोग थे। मुझे लग ही नहीं रहा था कि मैं अकेले exhibition देखने के लिए आई हूँ, इतने अच्छे लोग थे यहाँ। और इन सब से बात करके मुझे पता चला कि ये exhibition साल में एक बार लगती है ऑस्ट्रेलिया में और यहाँ पर 300 या 400 आर्टिस्ट हर साल आते हैं दुनिया भर से और यहाँ पर आके लोगों का दो दिन के अंदर अंदर टैटू बनवाते हैं। यूजुअली ऑस्ट्रेलिया में टैटू बनवाने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेने पड़ते हैं और भाई बहुत टाइम में अपॉइंटमेंट्स आपके आ पाते हैं। बट यहाँ tattooexhibition में you have this opportunity कि आप वहीं के वहीं अपना टैटू बनवा सकते हो अपने मनपसंद। काफ़ी बड़ी exhibition थी और काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर डेथ थीम भी रख रखा था, जैसा कि आप यहाँ पर इन पोस्टर्स में देख सकते हैं। और मैंने पूछा यहाँ पर लोगों से कि आप डेथ वाले थीम क्यों बनवाते हो, इतने डार्क थीम के tattoos कैसे बनवाते हो, मतलब क्यों? तो उन्होंने मुझे बताया कि डेथ यहाँ पर एक उनका ऐसा लाइफ का मोमेंट को रिप्रेजेंट करती है जहाँ पर उन्हें लगा था कि वो शायद बिल्कुल बिखर गए थे, बट फिर उससे वो बाहर निकले। तो उस मोमेंट को कैप्चर करने के लिए कि यस उन्होंने वो मोमेंट भी जिया है, इसलिए वो यहाँ पर इतने डेथ रिलेटेड या हॉरर थीम बेस्ड tattoos बनवाते हैं। यहाँ आकर मुझे ऐसा लगा कि यार इतने सारे लोग और उनकी कितनी सारी नई नई कहानियाँ, ऐसा लग रहा था कि हर एक से बैठकर बस बातें करती रहूँ। और यहाँ पर लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ पोल डांस भी रखा हुआ था इन्होंने इस इवेंट में। And I was really appreciating this girl's flexibility and her dance, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो चीज़ मैं नहीं कर सकती that is worth appreciating. तो भाई मेरे अंदर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, इसलिए मुझे ये डांस बहुत अच्छा लग रहा था। अब हम चलते हैं उस स्टॉल पे जहाँ पर self-expression specially feminine energy के लिए बहुत ही डिफरेंट लेवल पर था। बाय गॉड मुझे इनके tattoos इतने क्यूट एंड कलरफुल लगे ना, मैं क्या बताऊँ।
पूरी exhibition में मैंने बहुत ही ज़्यादा डार्क आर्ट देखी और जब मैंने लोगों से पूछा कि इसका मीनिंग क्या है तो बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत सारे पोस्टर्स एक्सप्लेन करे और जब मैंने उनके मीनिंग सुने तब मुझे पता चला कि ये देखने में भले ही डरावना सा आर्ट है, लेकिन ये बहुत ही स्पिरिचुअल मीनिंग होल्ड करता है। तो इसीलिए अपनी बॉडी पे उसका टैटू बनवाना और उसको लाइफ लॉन्ग अपने साथ रखना, अपनी लाइफ का पार्ट बनाकर, that is a beautiful thing. मैंने यहाँ पर लोगों को टैटू बनवाते बनवाते लंच करते हुए भी देखा है। And look at him, he is so enjoying this whole process यार, मतलब उसको दर्द फील ही नहीं हो रहा है, he is just having his lunch with so much fun.
यहाँ पर मैंने विचक्राफ्ट, ब्लैक मैजिक वाला सामान भी देखा है एंड ट्रस्ट मी, मैंने यहाँ पर ना मरे हुए कीड़ों को भी लोगों को बेचते हुए देखा है। I mean like लोगों ने मॉथ्स यहाँ पर उनका प्रिजर्व करके रख रखे थे। और फिर चलते चलते मैं यहाँ पर हॉरर वाले थीम में आ गई थी, तो मैं सच बता रही हूँ मुझे यहाँ बहुत डर लग रहा था। बट मैंने यहाँ पर ना एक्सट्रीम लेवल पर टैटूज़ जो लोग करवाए हुए थे उनको देखा, उन्होंने यार लिटरली अपनी आँखों में और अपने टंग पर भी टैटू करवा रखा था। That was like extreme level वाला टैटू फॉर मी, मैंने ऐसा कभी नहीं देखा था। जैसे जैसे मैं आगे गई मुझे कपड़ों की शॉपिंग वाला exhibition का फील आने लगा था, जहाँ पर कोई ना कोई टैटू बनवा रहा था और बना रहा था। ऊपर वाला फ्लोर, नीचे वाला फ्लोर, हर जगह पर टैटू के स्टॉल लगे हुए थे और यहाँ पर टैटू की शॉपिंग चल रही थी, लिटरली शॉपिंग चल रही थी। बट I was enjoying यार, मेरा ये डिफरेंट एक्सपीरियंस था and I was loving it. और ऊपर देखो मुझे ये क्या देखने को मिला, हार्ले हेवन। इतने प्यारे बाइक्स भी एग्जिस्ट करते हैं, मुझे तो पता ही नहीं था यार। मैं यार बहुत नाइव हूँ बाइक्स एंड कार्स के मामले में, और यहाँ पर आके मुझे इतनी प्यारे प्यारे मॉडल्स देखने को मिले और इतने प्यारी कलर्स एंड कुछ बाइक्स तो यहाँ पर उन्होंने चला के उनके साउंड भी सुनाया। And I was like man, ये तो क्या मज़ेदार बाइक्स हैं, इन पर तो राइड करने में क्या ही मज़ा आएगा। मुझे लिटरली बाइक चलाने का मन कर रहा था। And bikes with tattoos and artists and weirdness and craziness. मुझे लिटरली रोड रैश वाला जो वीडियो गेम मैं बचपन में खेलती थी, मुझे वो भी याद आने लग गया था। लिटरली मेरी बचपन की सारी मेमोरीज मेरे माइंड में आ रही थी। I was so so loving this whole exhibition यार, मैं बता नहीं सकती आप लोगों को।
और इस exhibition में मुझे एक नई चीज़ पता चली कि लोग अपने टीथ में भी पियर्सिंग करवाते हैं। I mean pen कोई किस हद तक सहन कर सकता है वो एक्सट्रीम लेवल क्रॉस हो चुकी है, मैं सच बता रही हूँ। एंड I know teeth में कितना ज़्यादा पेन होता है। पूरा प्रोसेस पूछने पर मुझे पता चला कि टीथ में ना छोटा सा होल कर देते हैं और उसमें बीड या फिर उनके चॉइस का डायमंड क्रिस्टल को अटैच कर देते हैं। And I was so surprise कि ठीक है, मैंने इतनी तरह की पियर्सिंग्स के बारे में सुना था, बट मैंने टीथ पियर्सिंग के बारे में कभी नहीं सुना था। And I got to see something really bizarre, weird and terrifying.
Exhibition में सारे भूत मौजूद थे, बस मुझे एक नन की कमी लगी। अगर वो होती ना तो ये exhibition पूरी की पूरी कंप्लीट हो जाती।
भाई साहब।
Different world, different zone, different craziness, different freakiness, लेकिन बहुत बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। हाँ, मैं इंडिया आकर टैटूज़ बनवाने वाली हूँ डेफिनेटली, क्योंकि ये मुझे जस्टिस करना है अपनी टीनेज अपूर्वा के साथ में। मुझे टैटूज़ बनवाने हैं और जो मुझे सबसे ज़्यादा सुंदर लगेंगे मैं सारे टैटूज़ बनवाऊंगी, भले ही मेरी बॉडी पे कितने ही सारे टैटूज़ क्यों ना हो जाएं। और मुझे पियर्सिंग्स का भी शौक़ है, मेरी टीनेज वाली अपूर्वा के साथ सच में जस्टिस नहीं हुआ है। मुझे पियर्सिंग्स करवानी है और बहुत सारी पियर्सिंग्स करवानी है। और आज तो मैंने देख लिया है कि कितने सारे लोग हैं, कितनी स्वीट लोग हैं, लेकिन फिर भी मतलब they are like they are living their life यार। मतलब वो self-expression उनका, मतलब वो ब्यूटीफुल था यार, अलग ही लेवल पे ब्यूटी है इधर पे।
लास्ट में मैंने अपना दिन यहाँ ख़त्म किया फूड ट्रक वाले एरिया में आकर, जहाँ पर लाइव म्यूज़िक हो रहा था और मैंने अपने लिए यहाँ पर वाइट चॉकलेट एंड पिस्ताशियोज वाले जर्मन डोनट्स खरीदे और उन्हें खूब मज़े से खाया। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you for watching, bye bye.